मोग्रा के प्लांट में अगर जादा मात्रा में फूल और कलिया नहीं आ रही है प्लांट की जो ग्रोथ है अगर वो अच्छी नहीं चल रही है यानि प्लांट की ग्रोथ बिल्कुल रुक सी गई है या फिर जो कलिया प्लांट में आ रही है वो फूल खिलने से पहले ही वो होने लगेगा साथी पौधे में फूल और कलियों की संख्या बहुत जादा बढ़ेगी और एक भी जो प्लांट की कलिया है वो ड्रॉप नहीं होगी सारे के सारे जो कलिया है वो फूल में कनवर्ट होंगी दूस्तों मोग्रे का प्लांट एक ऐसा प्लांट है जो जाधा पूरे उसकी महक जोंहें फैल जाती है गर्मियों में मोगरे की ग्रोफ तो बहुत ही जाद अच्छि जादा में होते हैं तो इसको अगर अच्ची चार से पांच गंटे की धोप मिलती है तो मोगरे के प्लांट ग्रो भी अच्छे करते हैं साथ ही इसमें जो फूल और कलियों की संख्या है वो भी ज्ञादा मात्रा में आती है तो अगर आपके मोगरे के प्लांट की ग्रोथ रूकी वी है बिल्कुल भी प्लांट नहीं ग्रोख कर रहा है तो आप उसकी हलकी pruning कर दें उपर से tip को जैसे मोगरे के प्लांट में ऐसे तो main pruning यानि hard pruning जो की जाती है वो winter के समय फेवरी के time पे करनी चाहिए लेकिन अगर अभी भी आपके प्लांट में flowering नहीं हो रही है तो आप उसकी soft pruning यानि टॉप से हलका हलका branch को उपर से आप pinch कर दें हलकी pruning कर दें ताकि प्लांट में नई growth start हो सके उपर से टॉप से pinching या pruning करने से प्लांट को हलका stress होता है जिसकी वज़े से वो जल्दी से नए नए branches निकालता है और जितने जादा branches या जितनी जादा नई stem आएगी आपके प्लांट में उसमें जो है नई कलिया और फूल आने के chances बहुत जादा बढ़ जाएंगे और जैसे बहुत लोगों की समस्या होती है कि उनके प्लांट में मतलब मोगरे के प्लांट में कलिया तो बहुत जादा आ रही है लेकिन वो कलिया फूल बनने से पहले ही ज़ड़ जा रहे है प्लांट में अगर किसी प्रकार के nutrition यानि किसी प्रकार के पोशक तत्व या किस कंभी को ज्ञा रहे हैं तो अगर आपके प्लांट में कलिया नौर्मली ज़ड़ रही है तो वो किसी पोशक तत्व या सुक्ष्म पोशक तत्व की कमी से ऐसा हो रह रहा है लेकिन अगर प्लीया तो आप इस बात को ध्यान रखें कि कभी भी आप मोगरे के प्लांट में ज इसकी वज़े से वो खिलने से पहले ही सड़ जाती है और साथी आपको ये भी चेक करना चाहिए कि प्लांट में किसी प्रकार के फंगस वगेरा का तो अटाक नहीं है क्यूंकि फंगस के अटाक होने के वज़े से भी जो है कलियां ड्रॉप होने या कलियां सड़के या सूख उसके गिरने के चांस्स रहते हैं उसके लिए टाइंट् टू टाइम जो है किसी फंग जिसाइड का प्लांट में स्प्रे लेते रहें साती प्लांट की मिट्टी में भी बिज़ोंगस verr कर दें ताकि मिट्टी में नमी बनी रहे और अगर मोग्रे के प्लांट की ग्रोथ रुकी है तो चांसेस है कि प्लांट की जो मिट्टी है वो अलकलाइन हो गई हो यानि छारिये हो गई हो मोग्रे को जो है वो एसिडिक मिट्टी पसंद होती है तो अगर मिट्टी वहीं अलकलाइन हो जाती है तो प्लांट की जो ग्रोथ है वो बिल्कुल रुक सी जाती है और नए नए स्टेम या कलिया उसमें नहीं आती है तो प्लांट की ग्रोथ को बूस्ट करने के लिए साथी मिट्टी को हलका एसिडिक बनाने के लिए उसमें आपको ऐसे फटलाइजर या ऐसी चीज को मिट्टी में डालना चाहिए जिसे मिट्टी हलकी एसिडिक भी बने और उसमें सारे पोशकतत्व और सुक्ष्म पोशकतत् तो उसके लिए आपको जो वर्मी कंपोस्ट यानि जो केच्वे की खाद आती है उसकी आपको मिट्टी के मतलब प्लांट की जो मिट्टी है उसके उपर टॉप ड्रेसिंग करनी चाहिए मतलब एक से दो मुठी खाद आप मिट्टी के उपर सते पे आप डाल दे और खाद डालने के बाद हलकी मिट्टी की गुड़ाई कर दे वर्मी कंपोस्ट खाद में बहुत सारे पोशक तत्व होते हैं जैसे नैटोजन, फॉस्फरस, पोटाशेम अगेरा और इसमें बहुत सारे सूक्ष्म पोशक तत्व भी होते हैं और ऐसे बहुत सारे एंजाइम्स भी इसमें पाए जाते हैं जो की प्लांट ग्रोध बूस् एक कमी को पूरा करने के लिए इसमें आप जो कौफी पॉड़र आता है उसका इस्तेमाल करें जो गर में नौर्मल कॉफी इस्तेमाल करते कोई भी आप जो एंस्टेट कॉफी ऐसको भी ले सकते कॉफी पॉडर मिट्डी को एसिडिक बनाने के साथ साथ इसमें भी nitrogen, potassium, phosphorus होता है साथ ही इसमें बहुत सारे सुक्ष्म पोशक्तत्व पाए जाते हैं तो coffee powder को आपको बहुत जादा मात्रा में नहीं लेना है अगर plant छोटा है मोगरे का तो उसमें आप एक छोटा चमच ले और बाकी अगर plant बड़ा है तो एक बड़ा चमच आप 100-200 ml पानी में अच्छी तरीके से गोल ले और फिर आपको इसको plant की मिट्टी में डाल देना है और आप coffee powder को पानी में गोल कर भी डाल सकते हैं या फिर आप powder को डाल सकते हैं बेटर होगा पानी में गोल कर डाले ताकि जो coffee powder की में मौजूद जो nutrition है वो अंदर मिट्टी तक पहुंच सके कौफी powder के इस्तमाल करने से अगर मिट्टी alkaline हो गई है जिसकी वज़े से plant की growth रुकी है तो वो थोड़ा acidic बनेगी जिससे plant की growth फिर से start होगी साथी इसमें जो मौजूद micronutrients है वो plant growth booster का काम करेंगे तो coffee powder को आपको जादा नहीं 10 से 15 दिन में एक बार plant में यूज करना चाहिए तो दोस्तों इन सारी बातों को ध्यान में रखके आप भी मोग्रे का plant grow करें आपके भी जो plant की growth है बहुत ही अच्छी होगी दोनों fertilizer को इस्तमाल करके देखें बहुत अच्छा result मोग्रे के plant में मिलेगा प्लांट की growth रुकी है तो हलका pinching और pruning करें तो आज की इस वीडियो में इतना ही और भी मोग्रे और बाकी प्लांट से related बहुत सारी वीडियो में आपके साथ शेर करती रहोंगी अगर आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक ज़रू करें और साथी चानल को subscribe कर लें और bell icon को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो की notification मिलती रहे